Hello world, it's Hatim Tekri. आज इस वीडियो में हम समझेंगे assignment operator and Comparison Operator को। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने JavaScript की एक प्लेलिस्ट क्रिएट की है। अगर आपको JavaScript स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सीखना है तो मेरी इस प्लेलिस्ट को फॉलो करें। मैंने प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, तो आप प्लीज़ चेक करें। इस प्लेलिस्ट में मैंने JavaScript के एक एक टॉपिक को डीपली कवर किया है, जिससे कि आपको JavaScript की फुल अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। सबसे पहले हम समझेंगे Comparison Operator. तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम खोल लेते हैं अपना editor. As usual visual code को विंडोज़ राइट और यहाँ पे इसको ब्राउज़र को विंडोज़ लेफ्ट। सॉरी, ये हमारा सिक्स्थ नहीं था, ये हमारा 5.1 था, तो इसको हम रीनेम कर देते हैं 5.1। अब आज हम सिक्स्थ देखेंगे, तो फाइल क्रिएट कर लें टी यू टी। सबसे पहले चेक करते हैं क्या ये फाइल सक्सेसफुली क्रिएट हो गई कि नहीं। Console dot log, control save, go live पे क्लिक करने से रन हो जाएगा। या it's perfectly working. T U T six perfectly आ रहा है। नहीं नहीं सॉरी, हमें कंसोल में चेक करना है, सॉरी। या it's perfectly working T U T six. एक मिनट, हम यहाँ पे नोट लगा के कंट्रोल सेव। या इट्स परफेक्टली वर्किंग। तो ये फाइल परफेक्टली क्रिएट हो चुकी है। अब सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे Comparison Operator. अब Comparison Operator में कौन कौन से सिंबल आते हैं वो हम पहले लिस्ट डाउन करते हैं, उसके बाद हम समझेंगे एक एक सिंबल को। सबसे पहले आएगा डबल इक्वल टू, फिर ट्रिपल इक्वल टू, फिर नॉट इक्वल टू और फिर नॉट डबल इक्वल टू। ये चार सिंबल Comparison Operator में आते हैं। तो वन बाय वन हम देखेंगे कि इन चारों में क्या डिफरेंस है। तो जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया है कि Comparison Operator को समझने के लिए हमको दो वेरिएबल की ज़रूरत होती है। तो इसीलिए सबसे पहले हम दो वेरिएबल को क्रिएट करेंगे। तो let's create let a equal to one और यहाँ पे let b equal to string के अंदर वन। अब सबसे पहले हम डबल इक्वल टू को समझते हैं। इस Comparison Operator को समझने के लिए आपको इफ एल्स स्टेटमेंट आना ज़रूरी है। तो अगर आपको इफ एल्स स्टेटमेंट नहीं पता है कि JavaScript में इफ एल्स स्टेटमेंट क्या होता है, तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। इस JavaScript playlist में मैंने एक वीडियो क्रिएट की है जो कि if else statement, conditional statement in JavaScript करके। तो उस वीडियो को पहले आप देख ले, उसको समझ ले, उसके बाद ही आपको Comparison Operator सही से समझ आएगा। तो इसीलिए मैंने प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप प्लीज़ चेक करें। सबसे पहले हम इफ एल्स कंडीशन क्रिएट करते हैं।
और यहाँ पे हम कंसोल डॉट लॉग करेंगे। ऊपर के ब्लॉक में हम लिखेंगे इक्वल और नीचे एल्स के अंदर नॉट इक्वल। अब यहाँ पे हम कंडीशन क्रिएट करेंगे A double equal to B, मतलब कि जो ए और बी है क्या वो इक्वल है। तो कंट्रोल सेव करके चेक करते हैं रिजल्ट को। Control save and yeah the output is equal, मतलब कि ये जो ए और बी है वो दो इक्वल है। डबल इक्वल टू के अंदर ये double equal to symbol use करके उसकी वैल्यू इक्वल आ रही है, मतलब कि ये इस स्टेटमेंट की वैल्यू ट्रू आ रही है, इसीलिए वो इफ़ के अंदर जो स्टेटमेंट है, इस इफ़ के अंदर जो कंसोल डॉट लॉग है उसको प्रिंट कर रहा है। लेकिन अगर आप इस दो वेरिएबल को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे जो ए के अंदर जो वन है वो नंबर टाइप ऑफ डेटा है और बी के अंदर जो वन लिखा है वो स्ट्रिंग टाइप ऑफ डेटा है, लेकिन तब भी वो डबल इक्वल टू ऑपरेटर के अंदर वो आंसर ट्रू दे रहा है, मतलब कि ये ए और बी दोनों इक्वल है ऐसे दे रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो डबल इक्वल टू सिंबल है वो सिर्फ वैल्यूज़ को चेक करता है, न कि उसके डेटा टाइप को। मतलब कि ए की वैल्यू क्या है वन और बी की वैल्यू क्या है वन, तो इसीलिए वो दोनों को इक्वल दे रहा है। अगर इसको समझना है तो आप इस तरीके से समझ सकते हो। यहाँ पे अगर हम कंसोल डॉट लॉग करें, कंसोल डॉट लॉग और उसके बाद ए और यहाँ पे ए करें, उसी तरीके से बी की वैल्यू प्रिंट करते हैं। Control S save and yeah it's print A one और बी वन, मतलब कि ए और बी दोनों की वैल्यू वो सेम प्रिंट कर रहा है वन वन। यहाँ पे कंसोल के अंदर कोई भी डिफरेंस हमें नज़र नहीं आ रहा है, मतलब कि क्या कि कंसोल के अंदर भी वो सिर्फ वैल्यू ही प्रिंट, वैल्यू ही गेट करता है। ये ए की वैल्यू क्या है वन, ये बी की वैल्यू क्या है वन, फिर वो स्ट्रिंग हो या नंबर हो कोई भी हो, हमें यहाँ पे डिफरेंस पता नहीं चलेगा। उसी तरीके से इस डबल इक्वल टू सिंबल के अंदर वो दोनों वेरिएबल की वैल्यूज़ को चेक करता है कि दोनों वेरिएबल की वैल्यूज़ इक्वल है। अगर सेम है, अगर दोनों वेरिएबल की वैल्यू सेम है तो फिर वो ट्रू रिटर्न करेगा, लेकिन अगर दोनों की वैल्यू अलग है तो फिर वो फॉल्स रिटर्न करेगा। अगर मैं यहाँ पे वन की जगह टू कर लूँ, अब कंट्रोल सेव करूँ तो अब वो आएगा नॉट इक्वल और यहाँ पे वन और टू, मतलब कि दोनों की वैल्यू अलग है, इसीलिए ये स्टेटमेंट, ये डबल इक्वल टू वाला सिंबल फॉल्स रिटर्न कर रहा है। ओके, ये आपको समझ आ गया है। अब हम समझते हैं ट्रिपल इक्वल टू, मतलब कि तीन बार इक्वल टू लगा के क्या आंसर आता है।
अगर मैं यहाँ पे वन कर दूँ वापस से और यहाँ पे डबल इक्वल टू की जगह तीन इक्वल टू लगा दूँ, अब कंट्रोल एस सेव करो, देखिए यहाँ पे आंसर आ रहा है नॉट इक्वल। हालांकि कंसोल के अंदर तो वो सेम वन वन ही दिख रहा है क्योंकि वो सेम स्टेटमेंट है, यहाँ पे हमने कुछ कुछ चेंज नहीं किया है, तो कंसोल के अंदर ए और बी की वैल्यू तो वन वन ही दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे वो नॉट इक्वल प्रिंट कर रहा है, मतलब कि ये तीन इक्वल टू वाला जो सिंबल है वो इस स्टेटमेंट का आंसर फॉल्स दे रहा है, इसीलिए यहाँ पे एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ और नॉट इक्वल प्रिंट किया। तो उसका मतलब क्या है कि ये जो तीन इक्वल टू सिंबल है वो इन दो वेरिएबल के डेटा टाइप को भी चेक करता है। सबसे पहले वैल्यूज़ को चेक करता है कि वैल्यू इक्वल है, अगर वैल्यू इक्वल है तो फिर वो ये भी चेक करता है कि क्या दोनों का डेटा टाइप सेम है। अगर दोनों का डेटा टाइप सेम होगा तो फिर वो आंसर ट्रू देगा। सो लेट्स चेक, अगर यहाँ पे इसको स्ट्रिंग हटा के नंबर कर दे, नंबर टाइप ऑफ डेटा कर दे, अब कंट्रोल एस सेव करो, अब देखिए ये आउटपुट में इक्वल दे रहा है, मतलब कि दोनों का डेटा टाइप सेम है। तो ये तीन इक्वल टू के अंदर वो दोनों वेरिएबल के डेटा टाइप को भी चेक करता है। तो यही समझने वाली बात है कि अगर हम सिर्फ दो इक्वल टू लगाएंगे तो वो दोनों वेरिएबल की वैल्यूज़ ही चेक करेगा, वैल्यूज़। और अगर हम तीन इक्वल टू लगा दे तो वो दोनों वेरिएबल की वैल्यूज़ तो चेक करेगा, लेकिन साथ में उन दोनों का डेटा टाइप भी चेक करेगा। अगर मैं यहाँ पे टू टू कर दूँ, बी की वैल्यू वन की जगह टू कर लूँ, यहाँ पे ए और बी दोनों का डेटा टाइप नंबर ही है, लेकिन उन दोनों की वैल्यू सेम नहीं है। तो अब चेक करते हैं कि क्या आंसर आता है। Control S save and yeah it's print not equal. क्यों? क्योंकि ये तीन इक्वल टू वाला सिंबल वैल्यू तो चेक करता ही है, लेकिन साथ में उन दोनों का डेटा टाइप भी चेक करता है। सो आई थिंक आपको समझ आ गया होगा कि दो इक्वल टू और तीन इक्वल टू में क्या डिफरेंस है। अब चलते हैं नेक्स्ट सिंबल के ऊपर जो कि है नॉट इक्वल टू। अब यहाँ पे हम करेंगे नॉट, ये नॉट सिंबल है और सिंगल इक्वल टू, इसको बोलते हैं नॉट इक्वल टू। अब यहाँ पे हम करेंगे नॉट इक्वल। अगर ये स्टेटमेंट ट्रू रिजल्ट देगा, मतलब कि ट्रू रिटर्न करेगा, उसका मतलब है कि ये दोनों वेरिएबल इक्वल नहीं है, तो इसीलिए मैंने यहाँ मैं यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ नॉट इक्वल। और अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स रिटर्न करेगा तो उसका मतलब है कि ये दोनों वेरिएबल इक्वल है, तो यहाँ पे हम नॉट इक्वल टू को हटा के इक्वल टू कर देते हैं। कंट्रोल सेव एंड या इट्स प्रिंट नॉट इक्वल, मतलब कि यहाँ पे ए की वैल्यू वन है और बी की वैल्यू टू है और दोनों का डेटा टाइप सेम है, तो वो प्रिंट कर रहा है नॉट इक्वल, मतलब कि ये स्टेटमेंट ट्रू रिटर्न कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू वन कर लूँ, अब कंट्रोल एस सेव करूँ तो आंसर मिल रहा है इक्वल, मतलब कि ये स्टेटमेंट अब फॉल्स रिटर्न कर रहा है।
और अगर मैं यहाँ पे इस वन के टाइप को स्ट्रिंग में चेंज कर लूँ, अब मैं कंट्रोल एस सेव करूँ, तब भी वो इक्वल ही प्रिंट कर रहा है। उसका मतलब क्या कि ये जो नॉट इक्वल टू है, ये सिर्फ ये दो वेरिएबल की वैल्यूज़ ही चेक करता है, उन दोनों का डेटा टाइप नहीं चेक करता है। अगर वैल्यूज़ इक्वल है तो फिर वो नॉट इक्वल टू के अंदर वो आंसर फॉल्स देगा, और अगर वैल्यूज़ इक्वल नहीं है तो फिर वो नॉट इक्वल टू के अंदर आंसर ट्रू देगा। अगर मैं यहाँ पे टू कर दूँ, अब कंट्रोल एस सेव करूँ तो आंसर आ रहा है नॉट इक्वल। हालांकि इन दोनों का डेटा टाइप तो सेम है ही नहीं, ये नंबर टाइप है, ए जो है वो नंबर टाइप है और जो बी है वो स्ट्रिंग टाइप है। तो जब हम यहाँ पे नंबर उसकी वैल्यू सेम रख लेते तब वो आंसर इक्वल दे रहा था, लेकिन यहाँ पे जैसे ही मैंने वैल्यू चेंज की तो वो नॉट इक्वल प्रिंट कर रहा है। यहाँ पे अगर मैं वापस से वन कर लूँ, कंट्रोल एस सेव करूँ तो ये इक्वल दे रहा है, हमको समझ आ गया है। अब जो नेक्स्ट सिंबल है कि यहाँ पे अगर मैं नॉट डबल इक्वल टू कर दूँ, अब कंट्रोल एस सेव करूँ, अब ध्यान से देखना, अगर मैं कंट्रोल एस सेव करूँगा तो प्रिंट कर रहा है नॉट इक्वल। जब यहाँ पे नॉट और सिंगल इक्वल था तब ये सेम कंडीशन के अंदर वो इक्वल प्रिंट कर रहा था, मतलब कि ये जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स रिटर्न कर रहा था, लेकिन इस कंडीशन के अंदर ये स्टेटमेंट ट्रू रिटर्न कर रहा है। मतलब कि जैसे कि हमने दो इक्वल टू और तीन इक्वल टू के बीच में डिफरेंस समझा, उसी तरीके से ये नॉट इक्वल टू और नॉट डबल इक्वल टू में है। अगर आप not double equal to use करते हो, वहाँ पे वो ये दो वेरिएबल्स की वैल्यूज़ के साथ साथ उनका डेटा टाइप भी चेक करता है। सबसे पहले तो वो इन दो वेरिएबल्स की वैल्यूज़ चेक करेगा, अगर वैल्यूज़ ही इक्वल नहीं है तो फिर ये स्टेटमेंट ट्रू रिटर्न करेगा। अगर मैं यहाँ पे वन की जगह टू कर लूँ और कंट्रोल एस सेव करूँ, सॉरी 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 सबसे पहले हम समझते हैं कि यहाँ पे वो नॉट इक्वल दे रहा है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे स्ट्रिंग को हटा के नंबर कर दूँ, अब कंट्रोल एस सेव करूँ तो अब देखिए ये इक्वल प्रिंट कर रहा है। मतलब कि सेम चीज़ सिर्फ हमने यहाँ बी का जो डेटा टाइप है उसको स्ट्रिंग से हटा के नंबर किया तो वो इक्वल प्रिंट कर रहा है। मतलब कि ये जो नॉट डबल इक्वल टू है वो वैल्यूज़ के साथ साथ डेटा टाइप को भी चेक करता है कि क्या ये दो वेरिएबल का डेटा टाइप सेम है या नहीं। अगर सेम नहीं है तो फिर ये स्टेटमेंट, मतलब कि ये ये जो स्टेटमेंट है वो ट्रू रिटर्न करेगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे मैं वन की जगह टू कर लूँ, यहाँ पे डेटा टाइप तो दोनों वेरिएबल का सेम ही है लेकिन वैल्यूज़ अलग अलग है। अब देखते हैं कि क्या आउटपुट आता है। सो कंट्रोल एस सेव, And या it's print not equal, मतलब कि दोनों का डेटा टाइप तो सेम है लेकिन दोनों की वैल्यूज़ अलग अलग है। तो ये not double equal to values तो चेक करता ही है, लेकिन उसके साथ में उसका डेटा टाइप भी चेक करता है। तो यही समझने वाली बात है double equal to triple equal to के बीच में डिफरेंस और नॉट इक्वल टू और नॉट डबल इक्वल टू के बीच का डिफरेंस। तो चलिए अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट ऑपरेटर पे, जो कि है असाइनमेंट ऑपरेटर। अब असाइनमेंट ऑपरेटर बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे सिर्फ एक ही सिंबल है जो कि है इक्वल, जो कि हम शुरुआत से इस इक्वल सिंबल को यूज़ कर रहे हैं। अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये इक्वल सिंबल को असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। सबसे पहले इसको यूज़ करते हैं और फिर मैं आपको समझाऊंगा कि असाइनमेंट ऑपरेटर क्यों बोलते हैं। Let a equal to one, control S save. अब ये इस इक्वल टू सिंबल को असाइनमेंट ऑपरेटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे जो हमने वेरिएबल क्रिएट किया है ए, लेट जो है वो कीवर्ड है जिसकी मदद से हम वेरिएबल क्रिएट करते हैं। यहाँ पे जो ए है वो, वो वेरिएबल का नेम है और ये जो इक्वल टू है उसको हम असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। मतलब तो ये जो वैल्यू है वो इस वेरिएबल में जो असाइन हो रही है, इस, इस वेरिएबल के साथ जो लिंक हो रही है ये वैल्यू, वो इक्वल टू सिंबल की मदद से हो रही है। तो इसीलिए इस इक्वल टू सिंबल को हम असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। असाइनमेंट मतलब कि किसी के साथ असाइन करना, किसी के साथ जुड़ना, असाइन। इसीलिए इस इक्वल टू सिंबल को हम असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। तो इस तरीके से असाइनमेंट ऑपरेटर वर्क करता है कि अगर हमें किसी वैल्यू को किसी वेरिएबल के साथ असाइन करना है तो हम इक्वल टू सिंबल का यूज़ करते हैं। इसका एक और यूज़ है कि हमें किसी वेरिएबल को किसी और वेरिएबल के साथ असाइन करना है तब भी हम इक्वल टू सिंबल का यूज़ करते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे क्रिएट करें लेट बी, और अब हमें इस बी वेरिएबल के अंदर ए वेरिएबल को असाइन करना है, मतलब कि ए के अंदर जो वैल्यू है वो बी के अंदर आ जाए, तो तब हम ये इक्वल टू सिंबल का यूज़ करेंगे। यहाँ पे अगर मैं लिखूँ Hatim Tekri, control save, and इस बी को अगर मैं प्रिंट करूँ, sorry B, control save, and या इट्स प्रिंट Hatim Tekri. हालांकि हमने बी के अंदर Hatim Tekri तो असाइन किया ही नहीं है, लेकिन हमने बी के अंदर ए को असाइन किया है और ऊपर हमने ए के अंदर Hatim Tekri को असाइन किया है। तो इस तरीके से इक्वल टू सिंबल से हम किसी भी वैल्यू को या किसी भी वेरिएबल को किसी और वेरिएबल के अंदर असाइन कर सकते हैं।
तो ये है Comparisun Operator और असाइनमेंट Operator। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि मैंने JavaScript की प्लेलिस्ट क्रिएट की है। अगर आपको JavaScript स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सीखना है तो मेरे इस प्लेलिस्ट को फॉलो करें। मैंने प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। इस प्लेलिस्ट में मैंने JavaScript के एक एक टॉपिक को डीपली कवर किया है, जिससे कि आपको JavaScript की फुल अंडरस्टैंडिंग हो जाए। और अगर आपको कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट में इंटरेस्टेड है या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फील्ड में इंटरेस्टेड है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करें, जिससे कि आपको आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। So that's it for this video. I will see you in the next one.